Hello friends, welcome to my channel it's Amita में। फ्रेंड्स, ये जो आप प्लांट्स देख रहे हैं इसको coleus बोलते हैं। बहुत कम जगह में लग जाने वाले एक सुंदर सा पौधा है coleus, जो छोटे से गमले में आराम से चल जाता है और बहुत ही कलरफुल इसके पत्ते होते हैं। और इसके इसके लिए इसको फूल की कोई ज़रूरत ही नहीं है, ये वैसे भी बहुत खूबसूरत प्लांट है। तो आपके साथ मैं आज शेयर करने वाली हूँ कि इस प्लांट को कैसे बूसी करें और इसके फर्टिलाइज़र क्या है और कितने धूप इसको चाहिए होता है, ये आपके साथ शेयर करने वाली हूँ आज मैं। तो छोटे से जगह में लगाने के लिए सबसे सुंदर प्लांट है ये coleus और बहुत ही कलरफुल इसके पत्ते आते हैं और मेरे पास दो तीन वैरायटी है जो आप देख रहे हैं। तो इस प्लांट को फूल की ज़रूरत नहीं है, बट ये प्लांट तब सुंदर दिखता है जब आप इसे बुशी करके ग्रो करें। तो इसके लिए हमें क्या करना है दोस्तों, इसके मिट्टी कैसे रेडी करना है और कितने बड़े गमले में इसको ग्रो करना है, ये आपके साथ मैं शेयर करूँगी आज मैं। तो ये जो प्लांट्स आप देख रहे हैं फ्रेंड्स, बहुत दिनों से इसी गमले में ही लगा हुआ है। मेरे पाँच इंच के गमले हैं ये। तो आप फ्रेंड्स सिक्स या सेवन इंच के गमले में इसको आराम से लगा सकते हैं। इसको बड़े गमले कोई ज़रूरत नहीं। तो छोटे से पॉट में अगर अगर आप लगा रहे हैं तो इसके रूट अगर बॉन्ड हो रहा है या रूट बाहर निकल रहा है तो आप रिपोर्टिंग कर सकते हैं। तो मेरे एक्सपीरियंस से फ्रेंड्स, ये जो प्लांट है, अगर छोटे से पॉट में आप अगर लगाएंगे तो वाटर बॉन्ड होने के चांसेस जो होता है नहीं रहता है और अच्छे ग्रोथ करता है। तो अगर फ्रेंड्स हम अगर बड़े से गमले में लगा देंगे इसको तो क्या होता है कि वाटर बॉन्ड होने का जो चांसेस रहता है वो बढ़ जाता है और क्या होता है इसके रूट जो गलना स्टार्ट हो जाता है तो हमारे प्लांट्स एकदम ख़राब ही हो जाएगा, मर जाएगा एकदम। तो ये क्या होता है कि अगर वाटर बॉन्ड हो जाएगा पॉट में तो इसके ओवर वाटरिंग में इसके प्लांट ख़राब होने का बहुत चांसेस रहता है। तो ये नहीं है कि आप बड़े से गमले में इसको लगा नहीं सकते। अगर आप बड़े से गमले में लगा रहे हैं तो इसके आप ध्यान रखिए, इसकी जो ड्रेनेज सिस्टम है बहुत अच्छी तरह से होना चाहिए, पानी एकदम नीचे गल जाना चाहिए तो तब भी ये अच्छा ग्रोथ करेगा। बड़े से गमले में भी ये बहुत अच्छी ये बड़े बड़ा पत्ता होगा और बहुत अच्छी ये चलेगा। तो फ्रेंड्स, इसको हम बूसी करने के लिए क्या करेंगे, उसको पिंचिंग करते रहना है। पिंचिंग करने से ही क्या होगा, एक एक जगह में अगर हम पिंचिंग करेंगे तो इसके चारों साइड से इसके ब्रांचेस निकलना स्टार्ट हो जाएगा और इसी तरह हम आपके प्लांट्स एकदम से बूसी हो जाएगा। बूसी होने से ही यह अच्छा सुंदर दिखता है।
तो आप इसी तरह से इसके पुर्निंग या कटिंग करते रहिए। बड़े बड़े अगर ब्रांचेस हो रहा है तो इसको कटिंग कर दीजिए। तो आप देखेगा कि चारों तरफ़ से इसके ब्रांचेस निकल रहा है और बहुत जल्दी से ये बुशी होना स्टार्ट हो जाएगा। तो अब हम बात करते हैं इसके सनलाइट्स, कितने सनलाइट इसको ज़रूरत होता है। इसको फ्रेंड्स ज़्यादा सनलाइट की ज़रूरत नहीं है। आप अगर भयंकर कर अगर जो धूप होता है उसी धूप में आप अगर रख देंगे coleus के प्लांट को तो इसके लीव्स क्या होगा, बर्न होना स्टार्ट हो जाएगा और झड़ना स्टार्ट हो जाएगा। और एक बार अगर इसकी मिट्टी सूख जाए तो अंडर वाटरिंग का अगर शौक लग जाएगा इसको एक बार तो इसके लीफ ख़राब होना स्टार्ट हो जाएगा, जो आप और कुछ नहीं कर सकते इस प्लांट को। तो फ्रेंड्स इसका एकदम से छाया वाला जगह में भी नहीं रख सकते। छाया वाला जगह में अगर रखेंगे तो क्या होगा, इसके जो लीव्स, जो नया वाला लीव्स आते हैं वो जो वेरिएशन होता है इसकी लीफ का जो होना चाहिए ये नहीं होता है और ग्रीन लीव्स निकलना स्टार्ट हो जाता है। तो आपके जो coleus की प्लांट की खूबसूरती है वो आ, नहीं आता है छाया वाली जगह में हम अगर रखेंगे तो। तो अब प्रोपोगेशन के बारे में बात करते हैं। इसके प्रोपोगेशन छोटी सी कटिंग में भी लग जाता है। यहाँ पे देखिए छोटी सी कटिंग में लगाई थी तो तीन चार दिन हुआ है और ये कटिंग लग गया है। तो अब मैं दिखाती हूँ कैसे कटिंग हमको लगाना है। तो इसी तरह छोटी सी कटिंग हमको लेना है। छोटी से छोटी कटिंग भी इसका लग जाता है, लेकिन आपको थोड़ी सी मॉइस्चर का ध्यान रखना पड़ेगा और थोड़ी सी छाया वाला जगह में रखना पड़ेगा। और ये फ्रेंड्स देखिए पानी में भी आप प्रोपोगेट कर सकते हैं। ये मैं पानी में प्रोपोगेट की हूँ और बहुत आसानी से ये रूट आ जाता है। तो इसको हम लगाने के बाद थोड़ी सी छाया वाला जगह में रखेंगे जब तक इसकी रूट मिट्टी को पकड़ ना ले। तो इसी तरह आप coleus की कटिंग कहीं से भी लग आ, ले आइए और लगा दीजिए, बहुत आसानी से लग जाता है और बहुत ही खूबसूरत प्लांट है। तो अगर आपकी बेलकोनी में या फ्रंट में ज़्यादा धूप नहीं आता है, आप फूलों के प्लांट्स नहीं लगा सकते हैं तो ये बेस्ट ऑप्शन है। आप coleus लगाइए, लोग coleus से भी आपकी गार्डन बहुत खूबसूरत, ब्यूटीफुल और कलरफुल दिखेगा आपके गार्डन। तो ये बहुत अच्छे एक प्लांट है, आप ज़रूर ऐड कीजिए अपने गार्डन में और अपने गार्डन को खूबसूरत बनाइए। बहुत ही वैरायटी इसका आ जाता है। आप आप नर्सरी से भी लेके आ सकते हैं और कटिंग भी लेके आ सकते हैं, दोनों में ये अच्छी तरह से चल जाता है। लेकिन इसके थोड़े से वाटर में आपको ध्यान देना पड़ेगा, वाटरिंग में। तो ये थी मेरी आज की coleus की शेयरिंग। अगर आपको पसंद आया तो लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए और मिलते हैं कुछ नए प्लांट के साथ। चलती हूँ, bye friends, take care, bye.